देश में हीट वेव की शुरुवात हो चुकी है और जब भीशन गर्मी का जिक्र होता है तो कैलिफोर्निया की डेथ वैली का नाम ज़रूर आता है खड़ी चट्टानी पहाडियों और बंजर जमीन वाली इस वैली को दुनिया की सबसे गर्म जगह कहा जाता रहा है लेकिन ये जगह भी अफ्रीकन देश इथियोपिया के डेनेकिल डिप्रेशन के आगे कुछ नहीं है ये वास्तव में धर्ती की सबसे गर्म जगह है यहां सर्दियों में भी औसत तापमान 35 डिग्री सेल्सियस रहता है पूरे इलाके में नमक की जीले हैं जो गर्मियों में सूख जाती है यहां की हवा में एसिड की तीखी गंध और धुआ दिखाई देता है यहां वनस्पती और जानवरों की अलग स्पीशीज मिलती हैं जो दुनिया में कहीं नहीं मिलेंगी आईए सैर करते हैं डेनेकल डिप्रेशन की 124 मील लंबा और 31 मील चौड़ा डेनेकल डिप्रेशन किसी समय रेड सी का हिस्सा रहा होगा वक्त के साथ साथ ज्वाला मुखियों से इतना लावा निकला कि एक पूरे आईलैंड की तरह का स्ट्रक्चर बन गया नासा की अर्थ अब्जर्वेटरी का मानना है कि समुद्र तल से नीचे स्थित ये जगह और भी नीचे जा रही है और एक दिन पानी में मिल जाएगी इतियोपिया के डेनेकल डिप्रेशन को धर्ती की सबसे एलियन जगह भी कहा जाता है जहां कोई आता जाता नहीं इसके कई और नाम भी हैं जैसे गेटवे टु हेल और अफार डिप्रेशन बेहत बहादुर कहलाने वाले ब्रिटिश खोज करता विल्फरिड पैट्रिक थेसिगर ने इसे लैंड आफ डेथ भी कहा था जहां कुछ घंटे भी नहीं बिताए जा सकते यहां केवल साइन्टिस्ट और जोखेम उठाने वाले ट्रैवलर ही आते हैं अब पाया गया है कि यहां एक्स्ट्रीमोफाइल्स भी हैं यानि ऐसी वनस्पतियां जो धर्ती के सबसे एक्स्ट्रीम मौसम को जहलने के लिए ही बनी हैं हालां कि इन पर अभी कोई खास शोध नहीं हो सका है डैनेकिल डिप्रेशन में गर्मी के कई कारण है एक वज़ा है धर्ती के नीचे की हलचल यहां नीचे तीन टेक्टॉनिक प्लेटें हैं जो काफी तेजी से एक दूसरे से दूर जा रही है इस अंदरुनी मूव्मेंट का असर उपर भी दिखता है इस पूरे क्शेत्र में कई एक्टिव ज्वाला मुखी है जिनसे लावा और धूआ निकलता रहता है साल के किसी भी मौसम में जाएं यहां की हवा में आग की धधक और जलने की गंध मिलती है यहां एर्टा एल नाम का ज्वाला मुखी है जो लगभग सवा 600 मीटर उंचा है इसके शिखर पर दुनिया की पांच में से दो लावा जीलें बनी हुई है साल 1906 में यहां पहली लावा जील बनी जो पानी नहीं बलकि खौलते हुए लावा से बनी है हैरानी वाली बात है कि यह लावा ठंडा नहीं पड़ता बलकि लगातार धधकता रहता है इसके अलावा यहां कई छोटे बड़े सक्रियज्वाला मुखी भी है धर्ती के भीतर लगी हुई आग की वजह से उपर की सतह भी बाकी दुनिया से अलग है यहां अलग तरह की चट्टाने और मिट्टी है जो भुरभुरी है देखने पर यह कोई दूसरा ग्रह लगता है डेनेकिल में पानी के कई सोते हैं यहां एक नदी भी है जिसे अवाश नदी कहते हैं लेकिन यह नदी भी अजीब है यह नदी लंबी होने के बावजूद कभी समुद्र तक नहीं पहुँच पाती बलकि कुछ-कुछ महीनों में सूख जाती है और नीचे नमक इकठा हो जाता है ज्वाला मुखी और गर्म पानी के सोतों की वजह से यह नदी पूरी तरह से एसिडिक हो चुकी है हाला कि यही चीज वहां रहने वालों के काम आती है वो नमक जमा करके पास के बाजारों में बेचने जाते हैं इसे यहां वाइट गोल्ड कहा जाता है क्योंकि इसके अलावा यहां कोई दूसरा सोर्स ओफ इंकम नहीं है एक और बाद डेनेकिल को सबसे गर्म बनाती है वो है समुद्र तल से इसकी पोजिशन तल से लगभग सवा सौ मीटर नीचे स्थित होना इसे और ज्यादा गर्म बना देता है यहां साल भर में बारिश भी 100 से 200 मिलीमीटर तक ही होती है बता दें कि हमारे देश में औसत वर्षा लगभग 500 सेंटीमीटर है वहीं उत्तर पूर्वी भारत और पश्चिमी तटपर सालाना लगभग 400 सेंटीमीटर से भी ज्यादा बारिश होती है तो अनुमान लगा सकते हैं कि मिलीमीटर में बारिश कितनी कम होगी इतनी भीशन गर्मी के बाद भी यहां अफार जनजाती के लोग रहते हैं घूमन्तु समुदाय के यह लोग सालभर डेनेकिल में रहने की बजाए आसपास घूमते रहते हैं खास कर गर्मियों के मौसम में यह लोग पडोसी इलाकों में चले जाते हैं नमक और कैमल फार्मिंग इनके रोजगार का बड़ा जरिया है इसके अलावा यहां किसी तरह की खेती किसानी नहीं होती यह लोग भी डेनेकिल के आसपास रहते हैं नकि इसके में हिससे में चूँकि यह डेनेकिल के सबसे करीब बसे हुए लोग हैं इसलिए इनके नाम पर इसे अफार डेप्रेशन भी कहते हैं डेनेकिल में कुछ खास तरह की वनस्पतियां और कीटानू भी पल रहे हैं वैज्ञानिक भाशा में इन्हें एक्स्ट्रीमोफाइल कहा जाता है यानि वो चीजें जो बेहद विशम हालातों में भी जिन्दा रह सकें इनकी स्टडी से साइंटिस्ट्स ये भी समझना चाह रहे हैं कि क्या आगे चलकर एक्स्ट्रीम हालातों में दूसरे ग्रहों पर जीवन संभव हो सकेगा कई एंत्रोपोलोजिस्ट मानते हैं कि दुनिया में इंसानी विकास इसी जगह से शुरू हुआ होगा साल 1974 में यहां एक कंकाल मिला था जो आस्ट्रेलोपिथेक्स नसल का था ये इंसान के सबसे पुराने पूरवज माने जाते हैं इसके बाद भी कई प्राचीन नसलों के अवशेश यहां पर मिल चुके हैं जिससे अंदाजा लगाया जा रहा है कि डेनिकिल में ही इंसानों का विकास होना शुरू हुआ होगा हालां कि अब तक इस बात की पुष्टी नहीं हो सकी है यहां एक जील भी है जिसे किलर लेक या अरात कहते हैं इसके आसपास काफी सारे पक्षियों के मृत शरीर दिखेंगे यह वो पक्षी होते हैं जो कहीं आते जाते यहां ठहर जाते हैं और जील के पास जाते ही खत्म हो जाते हैं दरसल इसके पानी में कार्बन डायोकसाइड और बड़ी मात्रा में मीठेन गैस पाई जाती है जो पक्षियों की मौत का कारण बनती है। पहली बार यहां साल 2013 में खोजकरता पूरे ताम जाम के साथ आये थे लेकिन जल्द ही वापस लोट गए। वैज्ञानिक दोबारा आये और इस बार वहां की जमीन, नमक और पानी के खौलते हुए सोतों से सैंपल लेकर गए। यहीं पता लगा कि यहां कुछ खास तरह के बैक्टीरिया पनप रहे हैं जो दुनिया में और कहीं नहीं दिखे। एलियन प्लानेट की तरह लगने वाली इस जगह पर टूरिज्म भी शुरू हो चुका है। यहां की यात्रा नवंबर से मार्च के बीच होती है। हालांकि इसके लिए काफी नियम होते हैं और पूरी तरह से फिट लोग ही यहां जा सकते हैं। यात्रा यहां के सबसे करीबी शहर विक्रो से सुबह चार बजे शुरू होती है, जो कुछ घंटों तक चलती है। यहां हेलिकॉप्टर राइड भी मिलने लगी है। टूरिस्ट्स के साथ गाइड और डॉक्टर होते हैं। उन्हें खास तरह के जूते कपड़े पहनने होते हैं, ताकि गर्मी और एसिडिक हवा का असर कम से कम हो। जियोथर्मल इलाकों से गुजरते हुए बहुत सतर्क रहना होता है। ये सॉल्ट क्रस्ट है, जो कभी भी नीचे धसक सकता है और अंदर लावा भरा हो सकता है। आपको ये स्टोरी कैसी लगी? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसी ही स्टोरीज और अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें आज तक AI।